Hello friends, welcome to FDSPharmacy। और आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं वो है फार्मास्यूटिक्स का चैप्टर नंबर फाइव देखेंगे। फाइव स्टार्ट करने वाले हैं हम, ठीक है आज। और जो भी क्लासेस होंगी और मतलब इसी चैप्टर पे और भी क्लासेस होंगी। आज की क्लास वन है, ठीक है। और भी लेक्चर्स कंटिन्यू किए जाएंगे, जो बचे कुछ Topics हैं वो सारे कवर किए जाएंगे, ठीक है। और आज की वीडियो में हम, आज की क्लास में हम ये देख ये सारे Topics कवर करने वाले हैं। पहले हम देखेंगे Anaesthetics क्या होते हैं, ठीक है। फिर उनके Classification देखेंगे, फिर एग्जाम्पल देखेंगे, फिर जो एग्जाम्पल्स में ड्रग्स हैं उनके यूजेस देखेंगे, मोड ऑफ एक्शन देखेंगे, ये आपको एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। और उनके chemical structure and chemical name भी देखेंगे, जैसे Thiopental sodium हो गया, Ketamine hydrochloride, Propofol हो गए, ठीक है। इन सारी चीज़ों को हम डिटेल में देखेंगे एक एक करके। अगर आप नोट्स डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, FDSPharmacy dot in से, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहाँ से जाके भी आप डाउनलोड कर सकते हो। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, वहाँ पे हम डेली बेस एमसीक्यू डालते हैं, जिससे क्या है कि आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखते हैं drug acting on central nervous system, ठीक है। जो Central Nervous System है उस पर कौन कौन से ड्रग एक्ट करते हैं, उन सारे ड्रग्स को हम कवर करेंगे इस चैप्टर में, ठीक है। पहले हम देखते हैं Anaesthetics क्या होते हैं। Anaesthetics यानी देखिए जनरल Anaesthetics और द CNS depressant होते हैं, ठीक है, which include not awareness of all sensation and loss of pain। यानी CNS depressant का मतलब ये है कि सेंसेशन कम करना, ठीक है, ठीक है। और CNS stimulate होता है तो उसको वो क्या होता है, वो जो Central Nervous System है उसको सेंसेशन है उनकी बढ़ाना, यानी CNS system को फास्ट यानी बढ़ा के कुछ स्पीड में चलना, ठीक है। और वहीं पे हम बात करें CNS depressant की, तो वो होते हैं non awareness of all sensation, यानी उनके सेंसेशन को कम करने के लिए और पेन को कम करने के लिए, ठीक है। The term anaesthesis is Greek origin, यानी जो Anaesthetics है ये ग्रीक से ओरिजिन हुआ है, ठीक है। मीन्स विदाउट परक्यूशन और इनसेंसिटिविटी, यानी इसका मतलब है इनसेंसिबिलिटी, इनसेंसिबिलिटी यानी कोई सेंस नहीं, सेंस नहीं हो रही हो। जैसे आपको पता है सर्जरी में यूज़ करते हैं मेनली Anaesthetics, क्यों? क्योंकि अगर जब सर्जरी करते हैं, अगर उस जगह पर कट कट किए जाते हैं, अगर कट करेंगे तो वहाँ पे पेन बहुत होगा, इसलिए एनेस्थीसिया पहले लगाया जाता है, उसके बाद जो भी सर्जरी है वो की जाती है, ठीक है। They cause non sensitive and reversible CNS depressant, यानी ये नॉन सेंसिटिव और रिवर्सिबल CNS depressant होते हैं, ठीक है। डिप्रेशन में डिप्रेशन होते हैं, ठीक है। यानी मेन चीज़ क्या है, एनेस्थीसिया वो होते हैं जो पेन को रिलीफ करने के लिए, और सर्जरी में मेनली देखा जाए तो यूज़ किए जाते हैं। क्यों? जब आप सर्जरी करते हो तो कट लगाते हो, फिर उनको स्टिचर्स लगाते हो, तो उसके लिए क्या है, उनको सेंसेशन कम होना चाहिए, क्योंकि उनको पेन फील नहीं होगा, इसलिए, ठीक है।
तो चलिए, और जो एनेस्थीसिया है उनकी Classification हम देखेंगे, इसमें कौन कौन से किस किस तरह से रहते हैं। पहले होते हैं इनहेलेशन, ठीक है, इनहेलेशन एनेस्थीसिया होते हैं, ठीक है। This substance और इधर वॉलेटाइल लिक्विड और गैसेस, यानी ये वॉलेटाइल लिक्विड होते हैं या गैसेस होते हैं, ठीक है, एयर और usually delivered using an anaesthetic machines में, ठीक है, एनेस्थेटिक मशीन्स में डिलीवर किए जाते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल है इनके इनफ्लो इनफ्लोरेन, ठीक है, और डेसफ्लोरेन, ठीक है, हेलोथेन और ईथर, ठीक है। ये सारे क्या हैं, ये एग्जाम्पल है कि, किनके, इनहेलेशन एनेस्थेसिस के, ठीक है। आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो एनेस्थीसिया है उसको क्लासीफाई किए तो आप कैसे करोगे, तो पहले लिखोगे इनहेलेशन एनेस्थेसिस, फिर इंट्रावेनस एनेस्थेसिस, ठीक है, फिर उसके बाद गैस्ट्रो एनेस्थेसिस, ठीक है। उनके बाद ये लिखोगे कि इसमें वॉलेटाइल ऑयल और गैसेस पाए जाते हैं मेनली, और ठीक है, और एग्जाम्पल्स हैं इनके, ठीक है। अब देखते हैं इंट्रावेनस एनेस्थेसिस की, ठीक है। This substance और प्रोड्यूस एनेस्थेसिक इफेक्ट, ये एनेस्थेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है when injected into the blood stream. कब, जब इसे ब्लड स्ट्रीम में इंजेक्ट कर देते हैं, यानी डायरेक्ट ब्लड में जब इंजेक्ट कर देते हैं, जब ये अपना इफेक्ट शो करता है, एनेस्थेसिक इफेक्ट, ठीक है। और इसके एग्जांपल हो गए Thiopental sodium, ठीक है, एनमोडेट केटामाइन, ठीक है, फेंटेनाइल एंड डाइजेपाम, ठीक है। ये किसके एग्जांपल है, इंट्रावेनस। इंट्रावेनस यानी जो डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में इंजेक्ट किए जाते हैं एनेस्थेसिक इफेक्ट शो करने के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं गैस गैसियस एनेस्थेसिस, तो नाइट्रोजन ऑक्साइड है, ये क्या है, एग्जांपल है नाइट्रोजन ऑक्साइड किसका, गैसियस एनेस्थेसिस का। यानी सिंपल वर्ड्स में ये है कि अगर आप डायरेक्ट लोगे ब्लड स्ट्रीम में तो वो कौन सा होता है, इंट्रावेनस एनेस्थेसिस होती है। अगर गैस के द्वारा ले रहे हैं तो वो गैसियस एनेस्थेसिस होती है, ठीक है। इनहेलेशन एनेस्थेसिस होते हैं, ये वॉलेटाइल लिक्विड या गैस के फॉर्म में पाए जाते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल आप देख चुके हो, फिल इन the blanks में एग्जाम्पल ही पूछे जाएंगे और एमसीक्यू में भी पूछे जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं एग्जाम्पल्स कौन कौन से हैं। तो पहला एग्जाम्पल जो हमें according to D pharma study करना है, पहला हो गया थियो Thiopental sodium, ठीक है, और सेकंड हो गया Ketamine hydrochloride, और थर्ड हो गया Propofol, ठीक है। इन सारी चीज़ों का मोड ऑफ एक्शन देखेंगे, केमिकल स्ट्रक्चर एंड नेम देखेंगे और यूजेस देखेंगे, और जो फॉर्मुलेशंस हैं वो सॉरी जो टाइप ऑफ फॉर्मुलेशन है वो देखेंगे, ठीक है, और जो भी मार्केट प्रिपरेशन है वो भी देखेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले बात करते हैं Thiopental sodium के बारे में, ठीक है। Thiopental sodium is administrated intravenously, ये इंट्रावेनसली दी जाती है, इंट्रावेनसली यानी इंजेक्शन के थ्रू और डायरेक्ट ब्लड स्ट्रीम में, ठीक है। For induce for inducing general anaesthesia, ठीक है, इसके लिए जनरल एनेस्थेसिस के लिए, इंड्यूस जनरल जनरल एनेस्थेसिस के लिए, ठीक है। एनेस्थीसिया और for producing complete anaesthesia of short duration, यानी ये मेनली किस शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए कंप्लीट एनेस्थीसिया देने के लिए, यानी कोई भी जगह को सुन्न करने के लिए किसी भी पर्टिकुलर शॉर्ट टाइम के लिए, दस मिनट पाँच मिनट के लिए अगर हमें वो करना है तो हम क्या करेंगे, Thiopental sodium हम देंगे इंट्रावेनसली, ठीक है।
और इसके केमिकल स्ट्रक्चर की और नेम की बात करें तो इसका केमिकल नेम है sodium five ethyl five five bracket one methyl butyl two thiobarbiturate, ठीक है। ये आप डायग्राम देख सकते हो, ठीक है। ये इसका केमिकल स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये इसका केमिकल नेम है और ये केमिकल स्ट्रक्चर है। आपको केमिकल स्ट्रक्चर भी पूछा जा सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स में पूछ सकते हैं, नहीं तो एमसीक्यू में भी पूछ सकते हैं कि ये किसका स्ट्रक्चर है, तो आपको बताना है और केमिकल नेम भी आपको स्टडी करनी है, ठीक है। अब मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो thiopental binds at the distant binding site, ये डिस्टेंट बाइंडिंग साइड पे बाइंड होता है, ठीक है। Associate with the Cl ionopores, ये एसोसिएट होता है किन के साथ, सीएल आयनोपोर्स के साथ, एट द गाबा रिसेप्टर, कहाँ पर, गाबा रिसेप्टर के पास, ठीक है। Increase the duration of time for which chloro chloride ion pore is open, यानी ये इंक्रीज करता है ड्यूरेशन ऑफ टाइम, उससे क्या है कि जो क्लोराइड के आयनोपोर्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं, ठीक है। The post the post synaptic inhibitor effect of the GABA is thalamus is therefore prolonged, ठीक है। ये तो हो गया मैकेनिज्म ऑफ एक्शन किसका, Thiopental sodium का। अब बात करते हैं यूजर्स की, तो it is used as a sole anaesthesia agent. इसे हम कैसे यूज करते हैं, sole anaesthesia agent for a short period time के लिए, यानी हमें uh, कोई भी जगह पर सुन्न करना है, यानी uh, कुछ 10-15 मिनट का काम है, तो आप इसे Thiopental sodium को यूज करते हो, ठीक है। ये शॉर्ट प्रोसीजर के लिए होते हैं 15 मिनट्स लगभग, ठीक है। स्टेबिलिटी और स्टोरेज कंडीशन की बात करें तो it should be store at 20 degree Celsius पे, यानी 22 डिग्री सेल्सियस पे स्टोर करना चाहिए। आपको ये बता दो कि स्टेबिलिटी और स्टोरेज कंडीशन भी पूछी जाती है एग्जाम में, हर एक ड्रग की अलग अलग होती है, तो आपको याद करनी है ये भी, ठीक है। Thiopental remain stable and sterile for six days, यानी ये स्टेबल और स्टेराइल रहता है कितने दिनों के लिए, सिक्स डेज के लिए। And well beyond seven days at three degree Celsius पे, और सेवन डेज के लिए थ्री डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। अब टाइप ऑफ फॉर्मुलेशन की बात करें तो यानी जो Thiopental sodium है इसके क्या क्या बनते हैं, एक तो इंजेक्शन बनता है, पाउडर बनता है और सॉल्यूशन बनते हैं, ठीक है। इंजेक्शन बनते हैं, पाउडर बनते हैं, सॉल्यूशन बनते हैं, ठीक है। अब देखिए तो पॉपुलर ब्रांड नेम की बात करें तो पेंटोन पेंटोटल है, ठीक है, पेंटोटल, एनेस्थल, थियोसोल, थियोजेल, जैक्स और पेंटोन, ठीक है। ये देखिए पेंटोटल है, ठीक है, यहाँ पे एग्जाम्पल है, ठीक है, किसका है ये, इंजेक्शन है, ठीक है। ये आप एग्जांपल देख सकते हो टाइप ऑफ फॉर्मुलेशन में इंजेक्शन का, और ये रहा ब्रांड नेम, ठीक है। और ये एनेस्थल, ठीक है, एनेस्थल ये रहा, ठीक है, ये भी आप देख सकते हो, ठीक है। ये एग्जाम्पल्स हैं, आपको जरूर ये स्पेशल मैंने इसलिए लगाए हैं कि आपको ये याद रहे कि कौन कौन से जो पॉपुलर ब्रांड नेम थे वो किस ड्रग में थे, ठीक है। ये आप देख सकते हो, ठीक है। थियोसोल होता है, थियोजेक्स होता है, पेंटोज होता है, ठीक, पेंटोन होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ क्या है, ये Thiopental sodium के बारे में है, ठीक है।
अब हम बात करते हैं Ketamine hydrochloride की, ठीक है। Ketamine is an N D N M D A receptor है ये, ठीक है, एन एम डी ए रिसेप्टर है और antagonist have potent anaesthetic effect, यानी पोटेंट एनेस्थेटिक इफेक्ट शो करता है, ठीक है। It was develop as a replacement for penicillin, यानी ये डेवलप हुआ था as a replacement for penicillin के बाय केल्विन स्टीफन, ठीक है, केल्विन स्टीफन के द्वारा एट परके डेविस लेबोरेटरी, कहाँ पे, परके डेविस लेबोरेटरी इन 1963। ये भी क्वेश्चन आ सकता है फिल द ब्लैंक्स में। अब आपको पता है एग्जिट एग्जाम भी स्टार्ट हो गया तो एग्जिट एग्जाम में ये पूछा जा सकता है, ठीक है। केमिकल नेम स्ट्रक्चर की बात करें तो केमिकल नेम है देखिए two bracket two chlorophenyl two methyl amino cyclohexane one one, ठीक है, ये आप देख सकते हो, ठीक है, ये इसका डायग्राम है, ठीक है, यानी केमिकल स्ट्रक्चर है, ठीक है। आपको केमिकल स्ट्रक्चर की प्रैक्टिस करनी होगी, ठीक है। क्वेश्चन भी आते हैं फाइव मार्क्स के, मार्क्स भी आते, फाइव मार्क्स के नंबर भी आते, फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस भी आते हैं एग्जाम में, जिससे आपको पूछ लिया जाता है, पांच ड्रग दे देते हैं उनके जो है केमिकल स्ट्रक्चर पूछ लेते हैं या केमिकल नेम पूछ लेते हैं, इसलिए आपको ये भी प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। Unlike other general anaesthesia agent, ketamine does not interact with the GABA receptor, यानी जो केटामाइन है ये गाबा रिसेप्टर के साथ इंटरेक्ट नहीं करता है, but it interact with NMDA receptor, ये एनएमडीए रिसेप्टर के साथ इंटरेक्ट करता है और ओपाइड रिसेप्टर के साथ और मोनो अमीनोनिक रिसेप्टर के साथ, ठीक है, म्यूकोकेरेनिक रिसेप्टर के साथ और voltage sensitive calcium ion channels के साथ, ठीक है। यूजेस की बात करें तो it is uses as anaesthetic agent, main तो यही है, हम पढ़ी किस में रहे हैं, एनेस्थेसिक एजेंट में, तो ये एनेस्थेसिक एजेंट की तरह इसे हम यूज करते हैं। और various diagnostic and surgical process में, यानी डायग्नोस्टिक और सर्जिकल प्रोसेस में हम इसे यूज कर सकते हैं। It is combined with muscular relaxation of skeletal muscle and relaxation is needed, ठीक है। It should be combined with variceal pain decreasing agent if surgical process involve various vascular pain, यानी हमें इसके कंबाइन में भी लेना पड़ता है कभी कभार, क्यों वास्कुलर पेन, यानी हम सर्जिकल प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा पेन दायक है तो उसमें हम इसे कंबाइंड यूज़ करते हैं, ठीक है। It can also be used for including anaesthesia before using other generic anaesthesia as they complement for the low potential agent, यानी इन्हें जो भी जनरल एनेस्थीसिया लेते हैं उससे पहले भी दिया जाता है, ठीक है, पेशेंट को, ठीक है, क्यों, क्योंकि लो पोटेंशियल एजेंट की वजह से, ठीक है। और स्टोरेज कंडीशन की बात करें तो it should be kept in tight close container and dried and well ventilated place में, ठीक है। एक तो ये क्या है कि टाइट क्लोज कंटेनर में रखना चाहिए, ड्राई और वेल वेंटिलेटेड प्लेस में, ठीक है। अब टाइप ऑफ फॉर्मुलेशन की बात करें तो इसका लिक्विड सॉल्यूशन ही बनता है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि टाइप ऑफ फॉर्मुलेशन क्या है। आपने अब Thiopental sodium देखा था, ठीक है। इसमें क्या था कि इसमें इंजेक्शन भी बनते हैं, पाउडर भी बनते हैं, सोल्यूशन भी बनते हैं, लेकिन आपने अब इसमें क्या देखा है कि इसमें खाली लिक्विड सॉल्यूशन बनता है। ये एग्जांपल आप देख सकते हो, ठीक है। केटल आ रहा है, केटामाइन एच सी एल है, ठीक है, इंजेक्टेबल, ठीक है। देखिए केटलर आ रहा है, पॉपुलर ब्रांड नेम की बात करें तो केटल आ रहा है, एनकेट है, ठीक है, केटमाइन है, ठीक है, वर्केट है, ठीक है। ये आप देखिए कुछ मैंने निकाले हैं गूगल पे से, केटलर आ रहा है, ठीक है, ये आप देख सकते हो, और केटामाइन एच सी एल है, ठीक है, ये एग्जाम्पल है, ठीक है, देख सकते हो आप, ठीक है। अब हम बात करते हैं Propofol के बारे में, ठीक है। Propofol, ठीक है, Propofol is a class of hyper hypnotic alkylphenol derivative, यानी ये जो है क्लास है किसका, हाइपरनोटिक एल्कोफिनॉल डेरिवेटिव्स का, ठीक है। They are formed for intravenously, यानी ये किस लिए बनाए जाते हैं, ये इंट्रावेनस के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। Induce of sedation and hypnosis during anaesthesia, ठीक है। ये आप इसका केमिकल स्ट्रक्चर देख सकते हो, ठीक है। ये रिंग है, इसके बाद ये चेन आ रही है और फिर ये चेन आ रही है और यहाँ पे OH लगेगा, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो action of propofol comprise of positive modulation of the inhibitor function of the neurotransmitter gamma amino butyl acid GABA और वाया गाबा ए रिसेप्टर, यानी जो एक्शन है ये किस पे शो करता है, गाबा पे, गाबा यानी गामा एमिनो बुटाइल एसिड के ऊपर, ठीक है। यूजेस की बात करें तो propofol slow down the activity of brain and nervous system, यानी ये क्या करता है, स्लो डाउन कर देता है एक्टिविटीज को जो ब्रेन और नर्वस सिस्टम करते हैं, ठीक है। Propofol act as a sedation and keeps asleep during general anesthesia for surgical or other medicinal procedure. It is used in adult as well as child two month and older. यानी ये जो Propofol है ये सेडिटेशन एंड कीप स्लीप, यानी ड्यूरिंग एनेस्थीसिया तो उस पेशेंट को स्लीप करने के लिए मतलब बिल्कुल ही आराम दे देती है। उससे क्या है कि सर्जरी और जो अदर मेडिसिन प्रोसेस होती है वो इजीली कर पाते हैं। ये एडल्ट को भी दी जाती है और जो चाइल्ड होते हैं दो मंथ से एल्डर के, यानी दो मंथ से ज़्यादा बड़े, उनको भी ये दी जाती है, ठीक है। It is also use to sedate a patient who is case of critical care, यानी जो क्रिटिकल केयर किए जाते हैं कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं सेडिटेटिव पेशेंट जिनकी क्रिटिकल केयर करनी जानी चाहिए, उसमें यूज़ करते हैं, ठीक है। नीड्स ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर, जिनको मैकेनिकल वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। ब्रीथिंग मशीन होती है मैकेनिकल वेंटिलेटर, ठीक है। अब बात करें स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज कंडीशन की, तो it should be store between the temperature of four degree Celsius to twenty degree Celsius, ठीक है। यानी ये किस टेम्परेचर के बीच में स्टोर रहना चाहिए, four degree Celsius to twenty degree twenty two degree Celsius तक। ये क्वेश्चन बैंक्स में आएंगे, आप कृपया करके इनको जरूर पढ़ के जाएं, ठीक है। और फोर्टी डिग्री फराड और सेवेंटी टू डिग्री फराड बोल सकते हो, ठीक है। रेफ्रिजरेटर इज नॉट रिक्वायर्ड, इसमें रेफ्रिजरेटर की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। और टाइप ऑफ फॉर्मुलेशन की बात करें तो इम्बल्सन बनाते हैं, सस्पेंशन बनाते हैं और इंजेक्टेबल बनाते हैं, ठीक है। पॉपुलर ब्रांड नेम की बात।